दोस्तों, आज की वीडियो में हम सात बातें जानेंगे रिच डैड पुअर की किताब से, जो आपको अमीर बना देगी। दोस्तों, बचपन से ही हमें कुछ ऐसी बातें सिखाई जाती है, यदि आप अच्छे से पढ़ाई करते हैं, एग्जाम में अच्छे नंबर लेकर आते हैं तो फ्यूचर में आपको अच्छी जॉब मिलेगी और आप खूब सारा धन पैसे कमाएंगे, साथ ही अपने सपने पूरे कर सकते हैं। लेकिन दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे हैं और अच्छी नौकरी में होते हुए भी वित्तीय तौर पर मजबूत नहीं है, यानी कि फाइनेंशियली गरीब है। वहीं दूसरी तरफ ऐसे भी लोग हैं जो कि ड्रॉप आउट्स है, इन्होंने पढ़ाई बीच में ही छोड़ दिया, लेकिन फिर भी वे अमीर लोगों की गिनती में सबसे आगे हैं। मार्क जुकरबर्ग जो कि फेसबुक के संस्थापक है, बिल गेट्स जो कि दुनिया के टॉप सॉफ्टवेयर कंपनी के संस्थापक है, ऐसे बहुत से नाम है। तो हम कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति सिर्फ पढ़ाई और नौकरी के दम पर ही गरीब और अमीर नहीं हो सकता है। इसके लिए आपको फाइनेंशियल नॉलेज का होना बहुत जरूरी है। चलिए आप सभी को इस फिनांस मैनेजमेंट को Robert Kiyosaki द्वारा लिखित पुस्तक rich dad poor dad की summary से समझाते हैं। रॉबर्ट अपनी किताब में बताते हैं कि उनके दो पिता थे, जिनमें से एक अमीर है और एक गरीब है। अब आप सोचेंगे दो पिता कैसे? एक उनके असली फादर जिनको रॉबर्ट गरीब डैड कहते हैं और दूसरे पिता बेस्ट फ्रेंड के पिता को कहते थे, जिन्हें रॉबर्ट अमीर डैड कहते हैं। जो उनके असल पिता थे वो बहुत ही ज्यादा पढ़े लिखे थे और उनके दूसरे पिता जिनको रॉबर्ट अमीर डैड कहते हैं, उन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई भी पूरी नहीं की है। दोनों ने अपनी जिंदगी में बहुत कड़ी मेहनत की थी और दोनों ही अपने क्षेत्र में सफलता के टॉप पर थे। पैसों को लेकर उन दोनों की राय भी बिल्कुल अलग थी। इसे हम कुछ पॉइंट्स के मदद से समझते हैं। एक, सोच। Robert Kiyosaki के पहले पिता का मानना था कि वह कोई वस्तु खरीद नहीं सकते, जबकि दूसरे पिता इस बात से चिढ़ते थे। दूसरे पिता रॉबर्ट को हमेशा समझाते थे कि तुम किसी चीज को कैसे खरीद सकते हो, इस बारे में सोचो। जहां पहले पिता कहते थे कि मैं इसे नहीं खरीद सकता और अपने दिमाग को बंद कर लेते थे, वहीं पर अमीर डैड खुद से कहते थे कि मैं इस चीज को कैसे खरीद सकता हूं, और यही बात उनके दिमाग को खोल देती थी। जहां नकारात्मक सोच बात को वहीं पर खत्म कर देती है, जबकि मैं इस चीज को कैसे खरीद सकता हूं सोच हमें सोचने पर मजबूर कर देती है कि हम कैसे किसी वस्तु को हासिल कर सकते हैं।
जब कोई व्यक्ति अपने दिमाग में यह सोच लेता है कि वह किसी वस्तु को नहीं खरीद सकता तो उसका दिमाग भी काम करना बंद कर देता है। परंतु जब कोई व्यक्ति अपने दिमाग से सवाल करता है तो उसका दिमाग काम करना शुरू करता है। दिमाग प्रश्नों के उत्तर ढूंढने लगता है। इसका मतलब यह है कि दिमाग को नकारात्मक चीजों से दूर रखो और दिमाग को उसका काम करने दो, इससे दिमाग एक्टिव रहेगा और धीरे धीरे स्ट्रांग हो जाएगा। दो, जोखिम रिस्क। रॉबर्ट के पहले पिता का मानना था कि आपको जोखिम नहीं उठाना चाहिए। आप अच्छे से पढ़ाई करो, अच्छे मार्क्स लेकर आओ ताकि आपको एक सेफ और सिक्योर जॉब मिल सके, जिससे आप थोड़ा थोड़ा पैसे जमा कर सके अपने बुरे समय के लिए। वहीं दूसरी तरफ रॉबर्ट के दूसरे पिता सिखाते थे कि जोखिम को कैसे मैनेज किया जा सकता, बिजनेस कैसे बनाया जाए और संपत्ति कैसे बनाई जाए। तीन, संपत्ति और दायित्व में अंतर का पता होना। अमीर डैड सिखाते हैं संपत्ति कैसे बनाई जाए जिससे कि आपको बिना काम करे ही पैसे आते रहे। संपत्ति वो होती है जो आपकी जेब में पैसा डालती है, जबकि दायित्व खरीदने पर आपकी पॉकेट से पैसे निकलते हैं। यदि आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप संपत्ति खरीदे, जमीन, बॉन्ड, शेयर इन्वेस्टमेंट, और यदि आप गरीब ही रहना चाहते हैं तो आप दायित्व, लोन पर लिया गया फर्नीचर, गाड़ी, लग्जरी प्रोडक्ट्स खरीदे। अब आप दायित्व को देखकर कंफ्यूज मत होना, आप फर्नीचर या गाड़ी खरीदते हैं तो उससे आपको किसी भी तरह का इनकम नहीं होगी, लेकिन संपत्ति में आपकी इनकम होती है, फिर चाहे आप काम करें या ना करें, संपत्ति आपकी जेब में पैसे डालती रहती है। चार, सबसे पहले खुद को पे करे। गरीब लोग इसलिए गरीब हैं क्योंकि वे सबको पैसे देते हैं। जैसे ही हाथ में पैसा आया सबसे पहले किराना वाले को दिए, फिर दूध वाले को दिया। इसी तरह अपनी जरूरत पर सारे पैसे खर्च करने के बाद जो बचता है उसको बैंक में जमा करा देते हैं और सोचते हैं कि हमने बचा तो लिया। और अमीर लोग सबसे पहले खुद को पैसा देते हैं। सीखने में, इन्वेस्ट करने में कम से कम अपनी आमदनी का दस परसेंट अपने लिए रखें और उन पैसों से अपने लिए ऐसी संपत्ति खरीदे जो आपको आय प्रदान करें। पांच, इतिहास से सीख लेना। रॉबर्ट के अमीर डैड कहते हैं, जब एडिसन बल्ब बनाने में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार फेल हुए और उन्होंने बल्ब बना लिए तो एक इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि आप नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार फेल हुए तब आप मोटिवेट कैसे रहे, तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं कहाँ फेल हुआ, मुझे तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रास्ते खोजे उस काम को बेहतर करने के। अगर आप असफल होते हैं तो निराश ना हो, बल्कि उससे सीख ले और अपनी लाइफ में आगे बढ़े। छह, पैसे के लिए काम ना करे।